हाय फ्रेंड्स, दोस्तों आज फिर हम लोग साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के कुछ कुछ क्वेश्चंस को करेंगे। दोस्तों इन क्वेश्चंस को आप बिल्कुल ही चुटकी बजाते हुए हल कर सकेंगे और इन क्वेश्चंस में आप ट्रिक भी सीखेंगे और कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे। दोस्तों ट्रिक तो इंपॉर्टेंट होता है बट ज़्यादा ट्रिक इंपॉर्टेंट नहीं होता है क्योंकि आप भूल जाइएगा, इसलिए कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखिए, कॉन्सेप्ट इज़ द किंग. तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। हम लोग पहले एक फॉर्मूला पढ़े हैं साधारण ब्याज का, एस आई बराबर P R T by hundred, S I बराबर P R T by hundred. साधारण ब्याज बराबर क्या होता है? मूलधन साधारण ब्याज, साधारण ब्याज मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, यही पढ़े हैं ना साधारण ब्याज बराबर। लेकिन इससे हम लोग एक ये फॉर्मूला बनाएंगे और ये कब काम आएगा, बिल्कुल आसान है। आप देखिए अब कैसे आसान है। जैसे एस आई बराबर P R T by hundred है हमारा। अब एक बात को पहले आप मुझे बताइए, जैसे अगर कहें आपके सौ रुपये आपके पास है और आप किसी के पास दिए, उसको पैसा सूद पे दिए, साधारण ब्याज पे दिए, तो आपका पैसा दुगना कब हो जाएगा? जब सौ रुपया है तो आपको सौ रुपया वो वापस देगा सूद के रूप में और सौ रुपया मूलधन देगा, तो दो सौ रुपया हो जाएगा, मतलब आपका पैसा दुगना हो गया। तीन गुना कब होगा? जब आपका सौ रुपया तो आपको मूलधन मिलेगा ही और दो सौ रुपया ब्याज के रूप में मिलेगा, तो मतलब कि दो सौ और एक सौ तीन सौ रुपया, मतलब जितना अगर सौ रुपया आपका मूलधन है, पी है, इसको बोलिए मूलधन को पी हम लोग बोलते हैं, पी है, और अगर आपको साधारण ब्याज Simple Interest भी सौ रुपया मिला तो आपका पैसा दुगना हो गया। अगर ये दो सौ रुपया मिला तो आपका पैसा क्या हो जाएगा, दो सौ एक तीन सौ रुपया हो जाएगा। यही अगर पाँच सौ मिला ब्याज, अगर आपको पाँच सौ रुपया मिला फाइव हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ और एक सौ मूलधन का छः सौ, मतलब आपका पैसा सौ रुपया से छः सौ रुपया हो गया, मतलब कि छः गुना हो गया। बैंक में भी ऐसे ही ना पैसा जमा होता है, बोलते हैं ना कि पैसा मेरा दुगना हो गया, मतलब उतना ब्याज जितना पैसा लगाया था उतना ही ब्याज मिल गया। अब जब ये गुना वाला क्वेश्चन होगा, दुगना हो गया, चार गुना हो गया, पाँच गुना हो गया, छः गुना हो गया, इस तरह का क्वेश्चन खूब आता है एग्जाम में, और आपको साधारण ब्याज से भी पूछता है और चक्रवृद्धि ब्याज से भी पूछता है। तो हम लोग चलिए उसको करते हैं। अब देखिए फॉर्मूला में कैसे बनता है। जैसे हम एस आई बराबर P R T by hundred लिखे, अब पैसा हमारा दोगुना हो गया, पैसा हमारा दोगुना हो गया या चार गुना मान लीजिए हो गया, पैसा चार गुना हो गया, तो चार गुना कब होगा? जब साधारण ब्याज जो था वो थ्री पी मिले हमको, मूलधन का तीन गुना, जैसे मूलधन का पाँच गुना हमको मिला तब ना ये छः गुना हो गया। मूलधन का अगर तीन गुना मिलता तीन सौ रुपया, तो हमारा पैसा कितना हो जाता, तीन सौ एक चार सौ, मतलब चार गुना। तो साधारण ब्याज जब पी के साधारण ब्याज जब पी से तीन गुना हो जाए मतलब थ्री पी, तो हमारा पैसा हो जाएगा चार गुना। अभी क्या होगा, हम लोग हल करेंगे तो हम लोग को जो फॉर्मूला निकल के आएगा वो ये वाला आएगा, ठीक है। तो आप एक फॉर्मूला याद कर लीजिए, गुना माइनस वन, अगर बोलेगा कितने वर्ष में हुआ तो नीचे में वर्ष लिखेंगे, कितने वर्ष में हुआ, या अगर दर पूछेगा, रेट पूछेगा तो हम लोग ये फॉर्मूला लगाएंगे। क्वेश्चन करते हैं, उसके साथ साथ हल करते चले जाएंगे। देखिए उसके साथ हम लोग समझ में आएगा ज़्यादा बेहतर तरीके से। देखिए, कोई धनराशि साधारण ब्याज पर दस परसेंट की वार्षिक दर से कितने वर्षों में चार गुनी हो जाएगी? तो कितने गुनी हो जाएगी, गुना या गुनी लिखता है क्वेश्चन में, चार गुनी हो जाएगी या चार गुना हो जाएगा। तो कितना गुना हुआ है, चार गुना माइनस वन बटा दस परसेंट की वार्षिक दर से, तो दस परसेंट हम लोग का वार्षिक दर हो गया गुना हंड्रेड, बन गया हमारा क्वेश्चन। एक जीरो से एक जीरो कटा, चार में से एक गया तीन, तीन गुने दस, मतलब कि तीस वर्षों में हमारा धन चार गुना हो जाएगा। कोई धनराशि साधारण ब्याज पर दस परसेंट की दर से कितने वर्षों में चार गुना हो जाएगी, तो तीस वर्षों में चार गुना हो जाएगी। अब हमको अगर क्वेश्चन बनाते हैं हम लोग इससे फॉर्मूला से, एस आई बराबर P R T by hundred, मतलब मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ। तो देखिए क्या करते हैं हम लोग, थ्री पी हो जाता धन हमारा, साधारण ब्याज थ्री पी मिलता, बराबर पी हमारा मूलधन गुने दर आर, आर हमारा कितना दिया हुआ है दस, टाइम हमको निकालना था बाई हंड्रेड, पी से पी कट गया, इधर जाएगा तो बट्टा में जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया तो टी बराबर हमारा क्या हो जाएगा, ये दस इधर तिरछा गुना हो जाएगा, दस तिया तीस, थर्टी, टी बराबर थर्टी आ गया ना तीस वर्षों में। तो इतना हम लोग करने के बजाय सीधे सीधे इसको अब मुँह जबानी हम लोग बना सकेंगे। चार गुनी हो जाएगी, मतलब चार में से एक घटा दिए तीन और बटा दस गुने सौ, सीधे आप लिखते तीन बटा दस गुने सौ। अगर बोलता कि कोई धनराशि साधारण ब्याज पर बीस परसेंट की, क्वेश्चन अब चेंज कर रहे हैं, दस परसेंट के जगह बीस परसेंट कर देते हैं और चार गुनी के जगह पाँच गुनी बोल देते हैं। तो क्या करिएगा, पाँच गुनी हो गए तो पाँच में से एक जाएगा, पाँच में से एक जाएगा, माइनस वन है, पाँच माइनस वन किए और उसके बाद नीचे में आपको बोल रहा है बीस परसेंट की दर से, तो नीचे में आपको दर लिखना है या वर्ष लिखना है। जब दर लिखना है तो बीस, हम लोग को दर दिया हुआ तो दर लिखे गुने सौ, मतलब चार, पाँच में से एक जाएगा चार, चार से इसको काटेंगे, चार पच्चे बीस, चार बट्टा बीस गुने सौ। आप इसको काटिए जैसे भी काटना हो, बीस पच्चीस सौ, पाँचों के बीस, मतलब कि बीस वर्षों में कोई धनराशि बीस परसेंट की वार्षिक दर से पाँच, कितने वर्षों में पाँच गुनी हो जाएगी, तो बीस वर्षों में। कोई धनराशि पच्चीस परसेंट अगर लिख देता, पच्चीस परसेंट की दर से कितने वर्षों में सात गुनी हो जाएगी, तो सात में से एक जाएगा छः, सात में से एक गया छः, दर गुना माइनस वन होता है, तो छः बटा हम लोग का क्या लिखना है, पच्चीस गुने सौ, तो पच्चीस चौके सौ मतलब चौबीस वर्षों में। अगर इसको पच्चीस परसेंट की जगह क्या करते हैं, मान लीजिए कि पाँच परसेंट कर देते हैं, पाँच परसेंट की दर से कितने वर्षों में आठ गुनी हो जाएगी, तो कितने वर्ष में आठ गुनी हो जाएगी, तो आठ गुनी है तो आठ माइनस एक सात करेंगे, सेवन बाई ये दिया हुआ है पाँच और इंटू हंड्रेड, पाँच बीस से सौ मतलब बीस सत्ते एक सौ चालीस वर्ष लग जाएंगे। तो आप इस फॉर्मूला को याद करने के बजाय एस आई बराबर P R T by hundred जो है, या मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, इस फॉर्मूले को लगाने के बजाय इस फॉर्मूले से गुना गुनी टाइप का जो भी क्वेश्चन होगा उसको बना दीजिएगा। इस तरह का भी क्वेश्चन आएगा आपको, जो अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन कराएंगे कि इतने वर्षों में इतनी गुनी हो जाती है तो कितने वर्षों में कितनी गुनी हो जाएगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाँ दोस्तों, तो हमारा ये सेकंड क्वेश्चन है, कोई राशि साधारण ब्याज से दस वर्षों में तीन गुनी हो जाती है। कितनी गुनी हो जाती है? थ्री टाइम्स हो जाती है, तीन गुनी। कितने टाइम में? दस वर्षों में। तो साधारण ब्याज की दर ज्ञात करें। पिछला क्वेश्चन जो था उसमें परसेंट दिया हुआ था और पूछ रहा था कि समय कितना लगेगा। अब किस गुना दिया हुआ है, अब पूछ रहा है कि दर कितना होगा। तो चलिए, पिछला बार समय पूछ रहा था, अब की दर पूछ रहा है, ठीक है। तो चलिए, गुनी तो कितना गुना हो जाता है? तीन गुना हो जाता है। तो क्या करेंगे, गुना माइनस वन बट्टा, बट्टा में क्या लिखना है, दर या वर्ष लिखना है। यहाँ हमको वर्ष दिया हुआ है, बट्टा दस गुने सौ, तो दो बट्टे दस हो गया। ये एक जीरो से एक जीरो कट गया, दो बचा यहाँ, दो गुने दस मतलब बीस हमारा हो गया आंसर। बहुत सिंपल। क्या कि तीन माइनस एक बट्टा दस, तो तीन माइनस एक मन में ही कर लिए दो, और दस से ये कट गया, एक जीरो कट गया, तो दो दहाएँ बीस, मतलब कि बीस साल। अगर बोलता कि दस वर्ष के जगह क्या बोलता, मान लीजिए पाँच वर्ष बोलता, अब पाँच वर्ष में बोलता कि दो गुनी हो जाती है, तो दर ज्ञात, साधारण ब्याज की दर ज्ञात करें तो कितना गुना हो जाता है, दो गुना, तो दो माइनस वन वन बचेगा, बट्टा में पाँच गुने सौ, एक बट्टा पाँच गुने सौ होता है, तो हम लोग का क्या हो जाता है, बीस वर्ष। या अगर बोलता है कि पंद्रह वर्षों में चार गुनी हो जाती है तो साधारण ब्याज की दर ज्ञात करें, तो पंद्रह वर्षों तो पंद्रह नीचे आएगा, चार गुना है तो ऊपर में नीचे, ऊपर में क्या चला जाएगा, चार में से एक जाएगा, तीन बचेगा, तीन बटा पंद्रह गुना सौ, तीन पचे पंद्रह, इसका भी आंसर बीस आएगा।
तो जितना भी इस तरह का क्वेश्चन रहेगा आप इसको प्रैक्टिस कर लीजिए, बहुत आसान है। गुना मतलब इंटू माइनस वन, इंटू मतलब कितना गुना हो जाता है, कितना टाइम्स हो जाता है, टाइम्स माइनस वन बटा रेट या ईयर इंटू हंड्रेड। तो इसको अगर आप याद कर लेते हैं तो आप सवाल एकदम बिल्कुल चुटकियों में बना लेंगे, मुश्किल से पाँच दस सेकंड। एग्जामिनेशन हॉल में टाइमिंग का ही वैल्यू होता है, बनाना तो सब जानते हैं फॉर्मूला से, टाइमिंग कैसे सुधरेगा, तो आप कुछ कुछ ट्रिक्स जरूर जानिए। ये ट्रिक नहीं है, अभी हम आपको बताया फॉर्मूला से ही निकाले हैं। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इसको अच्छे से बना सकेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कोई राशि साधारण ब्याज से पाँच वर्षों में स्वयं की दुगनी हो जाती है, तो पाँच वर्षों में स्वयं की दुगनी हो जाती है तो टू माइनस वन गुना गुनी है ऊपर में, में से एक घटाना है, कितने वर्षों में, पाँच वर्षों में। अब बोलता है कि कितने वर्षों में यह स्वयं की छः गुनी हो जाएगी, तो छः गुनी हो जाएगी तो यहाँ भी गुना माइनस वन, अब बटा अब हमको नहीं पता है कि कितने वर्षों में, तो उसको हम लोग एक्स रख लिए। अब इन दोनों को बराबर कर देते हैं, तो दो में से एक गया, कितना बचा, एक बट्टा पाँच बराबर छः में से एक गया पाँच बट्टा एक्स, तो एक्स बराबर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, एक्स बराबर हमारा क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, मतलब पच्चीस वर्ष। पाँच वर्ष में दोगुनी होगी और छः गुना होने में उसको कितना समय लग जाएगा, पच्चीस साल लग जाएगा। इस क्वेश्चन को अगर आप एस आई बराबर P R T by hundred या मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ से बनाते तो बहुत टाइम लग जाता। इसी को और चेंज करके देखिए, मान लीजिए कि पाँच वर्ष के जगह दस वर्ष कर देते हैं, दस वर्ष में मान लीजिए कि ये तीन गुनी हो जाती है, तो कितने वर्षों में ये स्वयं की छः गुने की जगह पाँच गुना कर देते हैं। चेंज कर करके देखिए, क्वेश्चन बनाना तो आपके हाथ में है, आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट हो जाना चाहिए। तो कोई राशि साधारण ब्याज से दस वर्षों के दर में तीन गुना हो जाती है, तो तीन माइनस वन करेंगे मतलब दो, कितने तीन गुनी हो जाती है दस वर्ष में, दो बटा दस बराबर में पाँच गुनी हो जाती है, पाँच गुना करना है, पाँच में से एक गया चार बटा में एक्स, दो पचे दस, एक्स इधर जाएगा पाँच चौके बीस, आंसर आ गया बीस वर्ष, मतलब स्वयं की पाँच गुनी कितने वर्षों में हो जाएगी, बीस वर्षों में। तो ये सवाल बहुत आसान होता है और एग्जाम में अक्सर पूछता है। तो आपको उम्मीद है कि ये बिल्कुल समझ में आ गया होगा। समझ में आया कि नहीं जरूर कमेंट करके बताइएगा। कोई भी क्वेश्चन हो जरूर पूछिएगा। इसके बाद हम लोग का चक्रवृद्धि ब्याज का क्वेश्चन रहता है, compound interest का, उसमें भी बोलता है कि इतने साल में इतना हुआ तो अगले कितने साल में कितना गुना हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को भी हम अगले वीडियो में करेंगे। तो छोटा-छोटा इसलिए वीडियो बनाते हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही क्लियर हो जाए। एक वीडियो का मतलब एक फॉर्मूला आपके दिमाग में बिल्कुल, एक टाइप आपके दिमाग में बिल्कुल आ जाए। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Okay bye.